हेलो गाइस, तो आज की रेसिपी है शाही भरवा टिंडे बनाने की। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने लिए हैं छोटे टिंडे, जिन्हें हमने अच्छे से छील लिया है और फिर बीच से उनमें कट लगा लिया है। इस सब्जी में जनरली छोटे टिंडे पसंद किए जाते हैं, इसलिए कोशिश कीजिए कि टिंडे ज़्यादा बड़े ना हों। अब इसके बाद हम एक कढ़ाई में ऑयल हीट करके इन टिंडों को तलने के लिए डाल देंगे। हमें इन टिंडों को मीडियम से हाई फ्लेम के बीच तलना है ताकि ये टिंडे थोड़े से क्रिस्प रहें। इन टिंडों को हमें इतने ब्राउन होने तक ही तलना है। अब इसके बाद हम एक कटोरी में एक चम्मच दही लेंगे, जो कि बहुत ही गाढ़ा दही होना चाहिए। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच रोस्टेड जीरा, एक चम्मच ड्राई रोस्ट किया हुआ बेसन, आधा चम्मच कसूरी मेथी, आधा चम्मच सूखा धनिया पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर और नमक। अब हमें इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स करना है। और ये बनके रेडी है हमारे भरवे टिंडे की स्टफिंग। अब एक एक करके हमें इन टिंडों में स्टफिंग को भरना है। सो, अब सारे टिंडों में स्टफिंग हो चुकी है। इसके साथ ही ग्रेवी बनाने के लिए हमने दो चम्मच हंग curd में थोड़ी सी लाल मिर्ची और हल्दी पाउडर डाल के रख लिया है। अब ग्रेवी बनाने के लिए हमने ऑयल हीट कर लिया है कढ़ाई में। उसमें डालेंगे एक तेज़पत्ता, थोड़ी सी दालचीनी, एक दो लौंग और फिर इसमें डालेंगे दो फाइनली चॉप्ड अनियंस। इसके बाद इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक यानी अदरक लहसुन का पेस्ट और फिर इसे तब तक कुक करना है जब तक कि प्याज ट्रांसपेरेंट यानी पिंक ना हो जाए।
प्याज लाल होने के बाद में उसमें ऐड करना है दही वाला मिक्सचर। उसे अच्छे से मिक्स करके उसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। अब इसे कुक होने देंगे एक से दो मिनट के लिए। और फिर इस ग्रेवी में हमें ऐड करने हैं टिंडे। टिंडों को इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। और फिर इसमें डालेंगे करीबन आधे से एक गिलास पानी। और उसके बाद इस पर लिड लगा के इसे तब तक कुक होने छोड़ेंगे जब तक कि इसकी ग्रेवी कम्प्लीटली ड्राई ना हो जाए। सो अब इस सब्ज़ी की ग्रेवी काफ़ी थिक हो चुकी है। अब बारी है इसमें डालने की क्रश की हुई कसूरी मेथी की। सो अब हमारी सब्ज़ी बन के रेडी है। आप इसे इंजॉय कर सकते हैं गर्मा गर्म घी वाली रोटी के साथ में। So I hope you enjoyed my today's recipe and thanks for watching my video.